ओम शान्ती एक तीन दो हजार चौबेस की साकार मुरली मीठे बच्चे अविनाशी ज्ञानरत्न तुम्हें राव राजा बनाते हैं या बेहद का स्कूल है तुम्हें पढ़ना और पढ़ाना है ज्ञानरत्नों से जोली भरनी है प्राश्न कौन से बच्चे सभी को प्यारे लगते हैं उच पद के लिए किस पुरुशार्थ की जरूरत है उत्तर जो बच्चे अपनी जोली भर कर बहतों को दान करते हैं वह सभी को प्यारे लगते हैं उच्पद के लिए बहतों की आशिरवाद चाहिए इसमें धन की बात नहीं लेकिन ग्यान धन से अनेकों को कल्यान करते रहो खुश मिजाज और योगी बच्चे ही बाप का नाम निकालते हैं ओम शान्ती धारणा के लिए मुख्य सार पहला अपनी पढ़ाई और दैवी गुणों का रजिस्टर ठीक रखना है बहुत बहुत मीठा बनना है हम ब्रह्मा मुखवंशा वली ब्रामण हैं इस नशे में रहना है दूसरा सर्व का प्यार वा आश्रवाद प्राप्त करने के लिए ज्यान रतनों से अपनी जोली भर कर दान करना है बहुतों के कल्यान के निमित बनना है वरदान हर कर्म में बाप के साथ भिन भिन सम्मंधों से इस्म्रती स्वरूप बनने वाले स्रेष्ठ भाग्यवान भव। हर कर्म में बाप के साथ भिन भिन सम्मंधों से इस्म्रती स्वरूप बनने वाले स्रेष्ठ भाग्यवान भव। सारे दिन के हर कर्म में कभी भगवान के सखा वह सखी रूप को, कभी जीवन साथी रूप को, कभी मुरब्वी बच्चे के रूप को जब कभी दिल शिकस्त होते हो तो सर्व शक्ति वान स्वरूप से मास्टर सर्व शक्ति वान के स्मरती स्वरूप को इमर्ज करो तो दिल खोश हो जाएंगे और बाप के साथ का स्वतह अनुभव करेंगे फिर यह ब्रामन जीवन सदा अमूल्य स्रेष्ट भागिवान अनुभव होती रहेगी स्लोगन ब्रह्मा बाप समान बनना अर्थात संपूर्णता की मन्जिल पर पहुँचना अच्छा ओम शांती आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा इन लहरों को देते रहो बंद में भर बंद मनें लोगळगे बंद में पहलं आप जाओं